जब भी आप कंपनी की वेबसाइट के ऊपर कोई भी फॉर्म अपलोड करते हैं तो उसके लिए उस फॉर्म के ऊपर जो हम DSC लगाते हैं वो कैसे अटैच करें। देखिए, पहले आपको क्या करना है, आपके पीसी या लैपटॉप में आपको DSC अटैच करना है। जो टोकन रहता है वो अटैच करना है आपको। ये मैंने अटैच कर दिया टोकन। जैसे ही आप अटैच करेंगे ना तो देखिए एक फोल्डर ओपन होता है उसका, ये DSC का फोल्डर देखिए आपको यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। तो उस फोल्डर के अंदर उस टोकन का एक सॉफ्टवेयर रहता है, वो आपको इंस्टॉल करना है। ओके, उसके ऊपर आप डबल क्लिक करेंगे उस एप्लीकेशन के ऊपर। डबल क्लिक करने के बाद वो इंस्टॉल होने के लिए पूछता है, तो इंस्टॉल कर देना है आपको। ओके, मैं फिर भी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कैसे इंस्टॉल करना है। मेरे पास जो टोकन है वो ई पास का है। यहाँ पे परमिशन पूछता है, विंडोज़ सेवन, विंडोज़ एट या विंडोज़ टेन है आपके पास तो परमिशन पूछेगा, यस कर दीजिए, इंस्टॉल कीजिए। एक ही मिनट का काम है ये। देखिए यहाँ पे अभी इंस्टॉल करना है आपको। तो मैंने ये सॉफ्टवेयर ऑलरेडी इंस्टॉल किया है, इसलिए वो इंस्टॉल मतलब ऑलरेडी इंस्टॉल किया है तो मुझे करने की ज़रूरत नहीं है। आप इंस्टॉल कीजिए। ओके, उसके बाद क्या कीजिए, वो फॉर्म ओपन कीजिए जिस भी फॉर्म के ऊपर आपको डिजिटल सिग्नेचर अटैच करने हैं। तो मैंने ये फॉर्म ओपन किया, तो उस फॉर्म के नीचे बॉटम साइड पे आपको दिखेगा, यहाँ पे देखिए एक ऐसा एक ऑप्शन दिखेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे आपको डिजिटल सिग्नेचर लगाना है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है इसके ऊपर। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपका नाम दिखाई देगा, आपका नाम या जिस भी पर्सन का आप DSC अटैच कर रहे हैं उसका नाम दिखेगा। जैसे मैंने जो टोकन लगाया है उसके अंदर तीन लोगों के डिजिटल सिग्नेचर है, इसलिए यहाँ पे तीन नाम दिखा रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल ये ऊपर वाला नाम मेरा है लक्ष्मीकांत शास्त्री। अगर समझो कि इस बंदे का, इस पर्सन का अगर आपको DSC लगाना है तो आप क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। आप करेंगे तो उसका नाम दिखेगा। सारी चीज़ें दिखने के बाद साइन इन के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद ये आपको सेव करने के लिए पूछता है, ठीक है। सेव करने के लिए पूछता है तो जहाँ पे भी आपको सेव करना है वहाँ पे आप सेव कीजिए इसको। जैसे मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ तो यहाँ पे सेव हो जाएगा ये। अलाउ कीजिए, परमिशन दे दीजिए उसको। उसके बाद वो पासवर्ड के लिए पूछेगा तो पासवर्ड डाल दीजिए आप। ओके, तो यहाँ पे पासवर्ड पूछ रहा है तो मैं डाल दूंगा पासवर्ड, जो भी मेरा पासवर्ड है, ठीक है। और लॉगिन के ऊपर क्लिक कीजिए। पासवर्ड आप गलती से ज़्यादा मतलब गलती से अगर डालेंगे तो आपको तेरह ही अटेम्प्ट रहते हैं आपके पास। तेरह बार अगर आपने गलत डाल दिया तो आपका DSC कैंसिल हो जाता है, मतलब एक्सपायर हो जाता है, वो बाद में काम नहीं करता है। ओके, तो देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मेरा नाम दिखाई दे रहा है लक्ष्मीकांत विद्यासागर शास्त्री। ओके, ये तो मैंने यहाँ पे दिखाई दिया है कि अटैच कैसे करना है। मानो आपको ये आपने गलती से किसी और का आपने DSC लगा दिया गलती से, तो इसको कैसे निकालेंगे? तो देखिए आपको क्या करना है, जिस मानो ये आपने गलती से लगा दिया इसको, तो आपको वही DSC लगानी है बाद में फिर से। ओके, लगाने के बाद इसको राइट क्लिक करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे क्लियर सिग्नेचर करना है, तो ये निकल जाता है। ओके, लेकिन वही DSC लगा लगी होनी चाहिए लैपटॉप को या पीसी को, तभी ये निकलेगी जो आप जो आपने यहाँ पे लगाया है। ओके, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद, टाटा, बाय बाय।